सेल कहाँ है?
सेल कहाँ है? सेल कहाँ है?
सेल यहाँ है। जी हाँ, अब मिलेगा 30% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट और 33% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी सिर्फ और सिर्फ यहाँ, यही testbook सुपर कोचिंग पर। साथ ही साथ मिलेगा 18 महीने का testbook pass lowest ever price, यानी कि सिर्फ रुपीज 299 में। तो अगर आप SSC, UGC NET, CSIR NET, banking, EPFO, teaching, UPSC, defence, state PSC, AE और गेट जैसे एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इस मौके का फायदा उठाइए। नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करिए और अभी एनरोल करिए testbook के साथ।
Hello everyone, yes guys, तो very good morning guys, very good morning, very good morning everyone. चलिए कैसे हैं सभी का स्वागत, सभी को नमस्कार। जितने भी कैंडिडेट कनेक्ट हो चुके हैं सो प्लीज़ एक बार कंफर्म करिएगा that audio and video both are clear. Yes guys, तो सुबह के बज चुके हैं, यस सुबह का टाइम हो चुका है हमारा एट ए एम का, और सभी को मालूम है कि डेली एट ए एम पर हम लोग कवर करते हैं जितने भी इंजीनियरिंग एग्जाम हैं इन सभी के लिए इंपॉर्टेंट करंट अफेयर का सेशन। ठीक है, चलिए दोस्तों आज है आपका 6 मई। देखेंगे कि 6 मई को कौन कौन सी इंपॉर्टेंट हेडलाइंस है, क्या क्या आपका नेशनल इंटरनेशनल इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, उन सभी चीज़ों को हम लोग पढ़ने जाएंगे। यस विकी कुमार जी नमस्कार, वेरी गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका आज के इस सेशन में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं हम लोग आज के इस पार्ट को। बाकी जितने भी लोग कनेक्ट होते चले जाएं मैं सभी को बोलूँगा कि यस सेशन को लाइक और शेयर <clears throat> जरूर करते चले जाएगा, सो that बाकी के अदर कैंडिडेट भी जुड़ते चले जाएंगे दोस्तों। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हम लोग आज के सेशन को। बाकी यस बिल्कुल आप जो भी testbook सुपर कोचिंग कोर्सेज हैं उनके लिए एनरोल कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं coupon code S H I V K T to get the maximum discount. ठीक है, तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि आज के सबसे इम्पोर्टेंट जो थॉट है, देखिए सबसे इम्पोर्टेंट है कि good ideas are not adopted automatically, they must be driven into practice with courageous patience. तो देखा होगा कि आज के समय में बहुत सारे लोग होते हैं जो अपना रेजोल्यूशन फिक्स करते रहते हैं कि हम इस बार ये करेंगे, हम लोग इस बार वो करेंगे, है ना, आज पूरी मतलब दुनिया को बदल करके रख देंगे, अपने फ्यूचर को बहुत बेहतर कर लेंगे। खास तौर से जब नया साल शुरू होता है तो बहुत सारे लोगों के रेजोल्यूशन होते हैं। देखिए ये सारी चीज़ें तब तक बेटर नहीं हो पाती जो भी आप प्लान करते हैं जब तक आप उनको प्रैक्टिकली प्रॉपर तरीके से नहीं लगा पाते हैं। तो जो भी आपने शेड्यूल बनाया है स्टडी का, ठीक है, जो भी आप मतलब चीज़ें डिसाइड कर रहे हैं तो उनको बिल्कुल पेशेंस वे में और हिम्मत करके पूरा भी करिए, ठीक है, तभी क्लियर सी बात है कि सक्सेस मिलेगी। अब दोस्तों आज है सिक्स 6th मई, और 6th मई को अगर हम लोग देखने जाएं तो इंटरनेशनली जो ऑब्जर्व किया जाता है वो है नो डाइट डे। ठीक है, तो याद रखिएगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर पढ़ के जाइएगा। ठीक है, किशोर जी जुड़ चुके हैं, विकास, गरिमा।
सुष्मिता, काजल, सभी को गुड मॉर्निंग गाइस, सभी को गुड मॉर्निंग, ठीक है। तो 6th मई को याद रखिएगा एवरी ईयर ऑब्जर्व किया जाता है आपका इंटरनेशनली नो डाइट डे, ठीक है। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू इंपॉर्टेंट है। अब हमेशा की तरह आपको मैं सभी को एक होमवर्क क्वेश्चन देता हूं और आप में से जितने भी कैंडिडेट हैं वीडियो एंड होने के बाद कमेंट सेक्शन में आप उसका आंसर टिक करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इसमें पूछा गया है कि when is the world veterinary day, ठीक है। तो ये बिल्कुल वीडियो एंड होने के बाद कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिएगा कि इस डे को कब ऑब्जर्व किया जाता है और साथ ही में इसकी जो विषय वस्तु है यानी कि इसकी जो थीम है वो थीम क्या है वो भी जरूर बता दीजिएगा दोस्तों, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं आज के इंपॉर्टेंट जो हेडलाइंस है, सुर्खियां हैं उसकी ओर। तो दोस्तों ये जो श्रीलंका की एक कंपनी है जिसका नाम है डायलॉग एक्सियाटा, ये भारत की कंपनी भारती एयरटेल के साथ अब मर्ज होने जा रही है, ठीक है। तो ये मर्जर वाला पार्ट जरूर पढ़ के जाएगा, काफी इंपॉर्टेंट होगा। तो भारती एयरटेल के साथ जो इंडियन और कंपनी है ये मर्ज हो जाएगी श्रीलंका की, that is a Dialog Axiata, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है। दूसरा अगर हम लोग बात करने जाएं तो आपने पढ़ा होगा कि यूएसए में लगातार इकोनॉमिक क्राइसिस की वजह से बहुत सारे बैंक फेल हो रहे हैं, ठीक है। अराउंड 3 से 4 बैंक वहां पर फेल हो चुके हैं। तो उन्हीं में से अगर हम लोग बात करने जाएं तो जो फर्स्ट रिपब्लिक बैंक है, याद रखिएगा इसको आ, मतलब एक्वायर करने जाएगा जेपी मॉर्गन, ठीक है। तो जो यूएसए में बैंक फेल हो रहे हैं इनको एक्वायर करने की जो बात की है वो जेपी मॉर्गन ने की है। दूसरा एनटीपीसी अगर नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन की हम लोग बात करने जाएं तो जो भी इसके द्वारा थर्मल पावर प्लांट्स वगैरह जो भी पावर जनरेशन प्रोजेक्ट चलाए जा रहे हैं उनमें से इसने अभी तक टोटल 72,304 मेगावाट कैपेसिटी का जो टारगेट है वो पूरा कर लिया है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट की अगर हम लोग बात करने जाएं तो जो उत्तर प्रदेश का अयोध्या है, सभी को मालूम है कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हेरिटेज सिटी के तौर पर डेवलप किया जा रहा है अयोध्या को। जो राज्य सरकार है बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट यहाँ पर कर रही है, ठीक है। और डेफिनेटली जो राम राम जन्मभूमि है एक समय जो श्रद्धालु हैं और बाहर के लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लोकेशन होगा। उत्तर प्रदेश की सरकार जिस तरीके से डिज्नीलैंड डेवलप किया गया था, ठीक है, उसी तरीके से यहाँ पर एक रामा लैंड डेवलप करने जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर भगवान राम की जो कहानियां हैं वो प्रॉपर तरीके से चलाई जाएंगी और सो that tourism आकर्षित होगा। तो टूरिज्म को आकर्षित करने के लिए अयोध्या सिटी में डिज्नीलैंड की थीम पर रामालैंड डेवलप करने की बात की गई, ठीक है। साथ में अगर हम लोग कुछ इकोनॉमिक अपडेट की बात करने जाएं तो भारत में जो इस समय अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो लगातार बढ़ता चला जा रहा है। पिछले अगर महीने की बात करने जाएं मार्च की तो दोस्तों 7.8% था और लास्ट मंथ जो अप्रैल में रहा है वो 8.11% रहा है दोस्तों, ठीक है। साथ में इकोनॉमिक अपडेट में आपका जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है और दूसरा जो आपका बैंक ऑफ इंटरनेशनल सेटलमेंट है, so RBI and bank of international settlement, इन दोनों ने मिलकर के फोर्थ एडिशन लॉन्च किया है जी ट्वेंटी टेक स्प्रिंट कंपटीशन का। और पांच मई को ऑब्जर्व किया गया है आपका वर्ल्ड पोर्तुगीज लैंग्वेज डे दोस्तों, ठीक है। साथ में याद रखिएगा कि दिल्ली हाई कोर्ट के द्वारा कर्नाटका के फॉर्मर हाई कोर्ट को अपॉइंट किया गया है बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया का एडमिनिस्ट्रेशन के तौर पर। सब दूसरा इंपॉर्टेंट एक अपॉइंटमेंट है पर्सन इन न्यूज में, याद रखिएगा जो आ, पोला वारपू है, मल्लिकार्जुना है, इनको अपॉइंट कर दिया गया है कोल इंडिया का नया सीएमडी। तो कोल इंडिया के नए सीएमडी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। साथ में अगर हम लोग बात करने जाएं तो आपको मालूम होगा कि ये जो समिट है इस समय बहुत न्यूज में बना हुआ है, एससीओ का जो फॉरेन मिनिस्टर समिट है ना, एससीओ के फॉरेन मिनिस्टर समिट में जो भी इंपॉर्टेंट आपके अलग अलग देशों के मिनिस्टर्स थे वो सभी भारत में विजिट किए। और इसमें बिलावल जो भुट्टो हैं, आपको मालूम है, जो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर ने भी विजिट किया और फिर से उनने वो जम्मू कश्मीर वाला मुद्दा उठा दिया, 370 वाला मुद्दा उठाया, ठीक है। और साथ में जी ट्वेंटी को लेकर के भी काफ़ी सारी बातें की, लेकिन उन्होंने इंसल्ट भी कराई है ना, अपने आप में इंसल्ट भी बहुत बड़े लेवल पे बहुत बड़ी बेइज्जती कराई। तो ये ऑलरेडी समिट न्यूज में चल रहा है, तो याद रखिएगा ये अभी रिसेंट में आपके गोवा में हुआ है दोस्तों, ठीक है। अगर आपको होता है तो आप इसकी थीम जरूर बता दीजिएगा, कमेंट सेक्शन सभी के लिए ओपन रहता ही रहता है दोस्तों, ठीक है। साथ ही में जो दुबई है <clears throat> ये होस्ट कर रहा है for inaugural edition of the global chess league. तो जो ग्लोबल चेस लीग है वो आने होने वाला आपका दुबई में दोस्तों, है ना। और ओलंपिक सिल्वर जो मेडलिस्ट है, यहाँ पे मैं इमेज नहीं दे पाया हूँ, जिनका नाम है निजिल अमोस, <clears throat> इनको तीन साल के लिए बैन कर दिया गया, ठीक है। साथ ही में इंडिया और इसराइल के संबंधों में सुधार हुआ है और इंडिया और इसराइल दोनों ने एमओयू साइन किया है industrial research and development corporation को लेकर के, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट सुर्खियां थी। आप इन पर बेस्ड जो भी आपके इंपॉर्टेंट एमसीक्यू हैं उसकी ओर चलते हैं। तो सबसे पहला सवाल है आप सभी के सामने, जरा बताइएगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो which option is the right answer? <clears throat> जी यस, सभी को नमस्कार, सभी को गुड मॉर्निंग आए। जो भी लोग जुड़ चुके हैं सेशन को एक बार लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर कर दीजिएगा। पूछा गया है कि which is the most innovative state as per the national manufacturing innovation survey. तो एन एम आई एस 2021 और 22 के पॉइंट ऑफ व्यू देखा जाए, भारत का सबसे मोस्ट इनोवेटिव स्टेट कौन सा है? अब देखो दोस्तों, एक ही आपका स्टेट है, इसमें से एक शहर है ऐसा जो लगभग इस पूरे स्टेट के आ, मतलब इनोवेशन को आगे लेकर जा रहा है, लीड ले रहा है। बेंगलुरु आप सभी जानते हैं।
आप इसको कैपिटल कह सकते हैं। सबसे ज़्यादा जो हमारे पास इस समय यूनिकॉर्न है, ठीक है, आप कह सकते हैं सबसे ज़्यादा यूनिकॉर्न या जितने भी मैक्सिमम आपके स्टार्टअप स्टार्ट हो रहे हैं ये सब इस समय बेंगलुरु से स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। दूसरा अगर हम लोग बात करने जाएं तो ये आपकी साइंस सिटी है, ये आपकी क्या है इस समय साइंस सिटी है दोस्तों, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। IT hub अब आपका ये बन चुका है, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक सिटी इसको आप नाम देते हैं, ठीक है। तो ये जो बेंगलुरु है, ठीक है, आपको मालूम है कि कर्नाटका का एक बहुत बड़ी IT industry को लीड करता है और मोस्ट इनोवेटिव इंडेक्स में जो सबसे टॉप पर बना हुआ है that is a Karnataka is the right answer, ठीक है। तो इसमें से हम लोग जो करेक्ट आंसर टिक करने जाएंगे ऑप्शन बी is correct, ठीक है। दोस्तों याद याद रखिएगा हम लोग हमेशा हर एक उसके साथ मतलब जो भी हम लोग फैक्ट पढ़ते हैं तो इसके रिलेटेड इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देखिए इसमें हमेशा देखते हैं। अब देखिए एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के तौर पर ये तो पूछ लिया गया कि हाँ कर्नाटका पहली पोजीशन पर है, अच्छी बात है। कर्नाटका के बाद कौन सा आया हुआ है, तो दोस्तों याद रखिएगा कर्नाटका के बाद जो सेकंड पोजीशन पर आपके चल रहे हैं दैट इज द तेलंगाना और तमिलनाडु। तो तेलंगाना और तमिलनाडु भी अपने राज्य में स्टार्टअप्स और इनोवेशन आइडियाज को प्रमोट कर रहे हैं दोस्तों। फर्स्ट पोजीशन में याद रखिएगा कर्नाटका, देन तेलंगाना और तमिलनाडु। अगर पूछा गया कि दोस्तों सबसे लोएस्ट स्थिति में इस समय कौन सा बना हुआ है, तो सबसे लोएस्ट में याद रखिएगा दैट इज अ बिहार, ठीक है। वैसे तो अगर हम लोग बात करने जाएं तो north east north eastern state है जिसमें आपका मेघालय है, अरुणाचल प्रदेश है, नागालैंड, ये सारे राज्य आ जाते हैं। लेकिन हाँ कह सकते हैं कि वो जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है वैसे ही पहले समय से ही काफ़ी मतलब चीज़ों में वो पीछे थे। हाँ बहुत सारे प्रोडक्शन चीज़ों में भी वो इस समय आगे चल रहे हैं। तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट और बाकी जो बिहार है ये सबसे लीस्ट पोजिशन में है और जो सबसे टॉप पोजिशन में है कर्नाटका, तेलंगाना और तमिलनाडु दोस्तों, ठीक है। अच्छा अब यहाँ यहाँ पर मैं एक इंपॉर्टेंट आपको अपडेट बताना भूल गया। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर अगर कभी पूछा गया कि इस समय वर्तमान में कर्नाटका में अभी हाल ही में चुनाव होने वाले हैं, आप सभी को मालूम है, ठीक है। तो रोज लगभग पीएम मोदी का विजिट होता है, अल्टरनेट डेज पे तो होता ही होता है। तो यहाँ के जो सीएम है याद रखिएगा बसवराज है, ठीक है, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, इनको जरूर पढ़ के चले जाइएगा, अभी हाल ही में न्यूज में चल रहे हैं, ठीक है। दूसरा गवर्नर की अगर बात करने जाएंगे तो थावर चंद गहलोत साहब है दोस्तों, है ना। और इनका जो एनिमल है वो एलिफेंट है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऑफिशियल बर्ड जो है इंडियन रोलर है। ऑफिशियल डांस हम लोग पढ़ते हैं यक्षगान, आपने पढ़ा होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक फेस्टिवल भी आपने पढ़ा होगा that is a Kambala, that is very popular दोस्तों, ठीक है। एस्टैब्लिशमेंट इनका एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन है, तो भारत में जब रीऑर्गेनाइजेशन राज्य हुए थे उसी समय इसका भी स्थापना हुआ था दोस्तों, ठीक है। अब कर्नाटका में एक गोमतेश्वरा की स्टैचू है जो बहुत ही प्रसिद्ध है, आप सभी को मालूम होगा कि चंद्रगुप्त मौर्य अपने जीवन के आखिरी दिनों में श्रावण बेलगोला में चले जाते हैं कर्नाटका में, और वो जैनिज्म के आ, किसको दिगंबर संप्रदाय को अडॉप्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा एक बिगेस्ट, विश्व की सबसे बड़ी बिगेस्ट मोनोलिथिक स्टैचू है, श्रावण बेलगोला में लोकेटेड है, जिसको आप गोमतेश्वरा बोलते हैं, ठीक है। और कर्नाटका अगर हम लोग बात करने जाएं तो पूरे भारत में सबसे बड़ा जो कॉफी का उत्पादन है, सबसे बड़ा कॉफी का जो एक्सपोर्टर स्टेट है, that is also the Karnataka, ठीक है। यहाँ पर हम लोग हम्पी केव के बारे में पढ़ते हैं, विरूपाक्षा टेम्पल के बारे में पढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर आपको जोग, गरसोप्पा, कुंचिकल वाटरफॉल भी मिल जाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो ये सबको सारी चीजें हम लोग पढ़ते हैं। साथ में आपको आ, किसके के वो भी मिल जाते हैं रुइंस, तो विजयनगर साम्राज्य के आपको मिल जाएंगे, ठीक है। साथ में आपको सबसे पहली प्राइवेट रेडियो स्टेशन भी मिल जाएगी, ठीक है। रानी चेन्नम्मा के बारे में आपने यहाँ पर पढ़ा होगा, तो ये सब याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। और वर्ल्ड का एक आप लार्जेस्ट डोम भी पढ़ते हैं, सभी को आपको मालूम होगा, बीजापुर में लोकेटेड है, ठीक है। विश्व का जो दूसरा सबसे बड़ा गोल गुम्बज, तो जो गोल गुम्बज पूछा जाता है आर्कियोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, वो भी आपका कर्नाटका में ही लोकेटेड है दोस्तों, ठीक है। अब कर्नाटका के कई बार इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क पूछे जाते हैं, तो बनेरघट्टा याद रखिएगा, बांदीपुर याद रखिएगा, नगरहोल याद रखिएगा, कुद्रेमुख याद रखिएगा, और साथ में अंसी नेशनल पार्क जो कर्नाटका के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि voters helpline app was introduced by the Election Commission for the seamless enrollment of the voters in which state? तो जरा बताइएगा, देखिए इस समय इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया भी दिन रात मेहनत कर रहा है, ठीक है, और भारत में नई नई चीजें, बेहतर बेहतर चीजें लाने का प्रयास कर रहा है। अभी हाल ही में आपने कुछ दिनों पहले पढ़ा हुआ था कि आ, वोट फ्रॉम होम इन्हीं के द्वारा ही एक फैसिलिटी स्टार्ट की गई थी, ठीक है, आपने ये पढ़ा हुआ था वोट फ्रॉम होम दोस्तों, ठीक है, वोट फ्रॉम होम। तो ये फैसिलिटी इन्हीं के द्वारा ही शुरू की गई थी कि आप घर से भी वोटिंग कर सकते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा। अभी हाल ही में कुछ राज्यों में ऑलरेडी चुनाव हुए थे, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में चुनाव हो चुके हैं, अब आपके कर्नाटका में है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हम लोग करेक्ट आंसर टिक करने जाएंगे दोस्तों, that is option B is the right answer दोस्तों, ठीक है, option B is the right answer, ठीक है। अब अगर हम लोग देखिए इस ये लिखा है कि voters helpline app has been recently introduced by the Election Commission for the seamless enrollment of the voters in Karnataka, and it will help voters to enroll in the electoral rolls and assist them to uh, locate their election booth, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ये एप्लीकेशन जो होगा ये काफी हेल्पफुल होगा। आज के समय में जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है ये भी डिजिटलाइज हो रहा है। देखिए ये मॉडर्न मॉडर्नाइजेशन का समय है, ठीक है। आज के समय में आपने देखा होगा कि जैसे आप होटल आइडेंटिफाई करना चाहते हैं, ठीक है, आप नियर अबाउट होटल सर्च कर रहे हैं, नियर अबाउट कोई particular shop, grocery shop search कर रहे हैं, तो आप एप्लीकेशन के थ्रू उसको गूगल पे देख सकते हैं। इसी तरीके से इस एप्लीकेशन की मदद से क्या होगा कि आप अपने नियर अबाउट बूथ को इजीली आइडेंटिफाई कर पाएंगे और वहां पर जाकर के अपने वोट को कास्ट कर पाएंगे, ठीक है। तो ये डेफिनेटली हमारा जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है ये भी अब आपका डिजिटलाइजेशन की ओर जा रहा है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में प्रिय बच्चों बात हम लोग करने जाएं तो यहाँ पर इनका जो एस्टैब्लिशमेंट है सभी को मालूम है कि 25 जनवरी 1950 को हुआ था, जिसको आप वोटर्स डे के तौर पर जानते हैं, ठीक है। आर्टिकल सभी को मालूम है कि ये परिभाषित है 324 में। पार्ट भी आपने सभी ने पढ़ा हुआ है कि ये परिभाषित है आपके किसमें में, तो इसकी अगर हम लोग बात करने जाएंगे पार्ट फिफ्टींथ में। अब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में दोस्तों एक होता है CEC, chief election commissioner of India, और बाकी होते हैं दो अदर, ठीक है, दो अदर कमिश्नर होते हैं। तो सभी को मालूम है कि इस समय chief election commissioner of India जो भारत के हैं वो आपके राजीव कुमार साहब है, और बाकी दो अदर कमिश्नर में आप एक पढ़ते हैं अरुण गोयल को, ठीक है, आप एक पढ़ते हैं अरुण गोयल को, और दूसरे हैं आपके अनूप चंद पांडे, ठीक है। तो अनूप चंद पांडे आपके दूसरे हैं, और सबसे पहले जो है वो कौन से आपके अरुण गोयल है, ठीक है। अगला सवाल देख लीजिएगा जरा, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि what is the name of Indian Navy's third indigenous stealth destroyer of the project 15B class. तो जरा बताइएगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा। Very good guys, Vishwajeet, Garima, Kajal, very good, ठीक है। इसी तरीके से आंसर करते रहिए। बुथ डीके भी, भी आ चुके हैं। पूछा गया है अभी हाल ही में डिफेंस से जुड़ा हुआ एक इंपॉर्टेंट अपडेट कि प्रोजेक्ट जो 15B है वर्ग के भारतीय नौसेना के तीसरे स्वदेशी स्टील्थ विध्वंसक का नाम क्या है? आईएनएस ध्रुव है, आईएनएस इम्फाल है, आईएनएस काट्टा बोमन है या आईएनएस विक्रम है। और इसमें से अगर हम लोग सही आंसर के लिए जाएंगे तो मित्रों जो राइट आंसर होगा वो है आपका that is option yes, E is the right answer, ठीक है। आईएनएस इम्फाल जरूर पढ़ के जाएगा, काफी इंपॉर्टेंट है आईएनएस इम्फाल, और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू ये आपको पूछा जा सकता है। तो जो आईएनएस इम्फाल है दोस्तों याद रखिएगा is the Indian Navy's third indigenous stealth destroyer of the project 15B, ठीक है। The vessel recently took the maiden sea sortie, और ये जो आईएनएस इम्फाल है ये आप याद रखिएगा तीसरा पूरी तरीके से स्वदेशी निर्मित है आपका, ठीक है। और ये विशाखापत्तनम में अभी हाल ही में ये इंक्लूड किया गया दोस्तों, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है। इसका जो कंस्ट्रक्शन किया गया किसके द्वारा, तो याद रखिएगा that is a Mazagon Dock Limited. तो ये इंपॉर्टेंट रहता है, मझगांव डॉक लिमिटेड याद रखिएगा इसका मैन्युफैक्चरर कंपनी है, ठीक। अगला सवाल पूछा गया है कि majority of gum arabic is sourced from the Sahel region from which runs through which country. अधिकांश जो अरबी गोंद है साहेल क्षेत्र से प्राप्त किया जाता है जो किस देश से होकर के गुजरता है। अब देखिए दो दोस्त, एक पर्टिकुलर कंट्री ऐसा है जो बहुत ही लंबे समय से सिविल वॉर में चल रहा है, ठीक है। तो आपको मालूम है कि ये जो कंट्री है लगातार सिविल वॉर आपका फेस कर रहा है, और यहाँ से इंडियंस को एवैक्यूएट करने के लिए, ठीक है, भारतीयों को हम लोग एवैक्यूएट करने के लिए एक ऑपरेशन चला रहे हैं, जिस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन कावेरी। तो ये सभी ने पढ़ा है काफ़ी डिटेल में और इम्पोर्टेंट है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू जरूर करके जाइएगा। Operation Kaveri that is very important for exam perspective. और अभी तक लगभग अराउंड थ्री थाउजेंड हमारे जो इंडियंस हैं यहाँ पर स्ट्रैंडेड है, जिनको निकालने का ट्राई चल रहा है, ठीक है। तो देखिए वहाँ पर दो जो आर्मी चीफ हैं आपस में लड़ रहे हैं और दोनों आर्मी चीफ के आपस के युद्ध का जो नतीजा है, मतलब वो खामियाजा है, वो पब्लिक को वहाँ के बियर करना पड़ रहा है, ठीक है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है that is a Sudan is the correct option, that is a Sudan is the right answer, ठीक है। अब देखिए इसके कई बार हम लोगों ने कैपिटल के बारे में पढ़ा था कि इसकी जो कैपिटल है याद रखिएगा खॉर्टोम, और जो करेंसी हम लोग पढ़ते हैं वो दोस्तों क्या है, पाउंड। तो इसकी कैपिटल जरूर पढ़ के चली जाएगा, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू इंपॉर्टेंट है। और इसकी जो कैपिटल है दैट इज अ खॉर्टोम, ठीक है। तो याद रखिएगा कि ये सबसे इंपॉर्टेंट है। गम जो अरेबिक है is a key ingredients for fizzy drinks, candy and cosmetic, ठीक है। और अगर देखा जाए पूरे विश्व का लगभग 70% जो गम है दोस्तों याद रखिएगा, पूरे विश्व का लगभग जो 70% अरेबिक गम है, इसका जो सबसे बड़ा सोर्स है दोस्तों याद रखिएगा, ये आपका एक पर्टिकुलर जो ट्री एरिया पाया जाता है साहेल रीजन में, सूडान में, जो सूडान से होकर के गुजरता है वहां से ये आता है। तो क्लियर सी बात है, अगर हम लोग बात करने जाए तो यहाँ पे सिविल वॉर की कंडीशन चल रही है, तो ग्लोबली इसकी जो सप्लाई है वो धीरे धीरे कहीं ना कहीं रिड्यूस होती चली जाएगी दोस्तों, ठीक है। तो ये बहुत सारी सॉफ्ट ड्रिंक्स में, चॉकलेट्स वगैरह में, ठीक है, बहुत सारी चीजों में ये इस्तेमाल होता है आपका, ठीक है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन में जाने से पहले मैं सभी से बोलूंगा कि yes please guys like the session and share the session. तो सेशन को लाइक और शेयर जरूर करते रहें। और इस समय दोस्तों आ गया है आपका 18 मंथ बम्पर सेल और ये 6 से लेकर के सात मई तक चलने वाला है। तो आप इसमें जो भी टेक्स्ट बुक के हमारे पासेस हैं उसमें एक्स्ट्रा वैलिडिटी आपको प्रोवाइड की जा रही है। तो सभी को मालूम है कि पहले से वन ईयर का टेक्स्ट बुक पास 269 में था ही, अभी आपको आ, कितने सिक्स मंथ की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिल रही है, यानी कि 18 महीने का जो टेक्स्ट बुक पास है दोस्तों याद रखिएगा, ठीक है, वो अब अवेलेबल है मात्र और मात्र टू सिक्सटी नाइन रुपए में। सो यूज करना होगा आपको coupon code that is S H I V K T pass to get the maximum discount, ठीक है। चलिए अगला सवाल हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पूछा जा रहा है defence minister Rajnath Singh initiates contraction of coast guard establishment of which country. तो निम्नलिखित में से कौन सा आइलैंड नेशन ऐसा है जो हमारे लिए इकोनॉमिकली कह सकते हैं, जियोपॉलिटिकली भी कह सकते हैं दोस्तों, है ना, और डिफेंस के पॉइंट ऑफ व्यू या स्ट्रेटेजिकली ये कंट्री बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन कभी-कभी जो होता है ये कंट्री क्या होता है हमारे हाथ से जाना शुरू हो जाता है, ठीक है। इसमें चाइना भी बहुत अपना अधिकार दिखाता है, चाइना ने भी इसको बहुत सारा फंड किया हुआ है, सॉफ्ट लोन वगैरह दिया हुआ है, ठीक है। तो कभी-कभी इसमें हम लोग देखते हैं कि दो तरीके से इसमें ग्रुप पाए जाते हैं, एक है इंडिया फर्स्ट ग्रुप और दूसरा होता है इंडिया आउट ग्रुप। तो अभी हाल ही में मालदीव में देखिए होने वाला क्या है दोस्तों, इसके सितंबर 2023 के आसपास फ्रेश इलेक्शन होंगे।
और जब इसके फ्रेश इलेक्शन होंगे तो इसमें ये माना जा रहा है कि अगर कहीं अपोनेंट पार्टी चुनाव में जीत जाती है तो इंडिया की जो पोजीशन है वो वीक हो जाएगी मालदीव में, और भारत किसी भी तरीके से दोस्तों मालदीव में अपनी लोकेशन को वीक नहीं करना चाहता। तो मालदीव हमारे लिए याद रखिएगा इकोनॉमिकली भी बहुत इंपॉर्टेंट है, और दूसरा याद रखिएगा स्ट्रेटजिकली के लिए ये भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मालदीव अगर सबसे बेहतर हम लोग माने जाएं दोस्तों तो ये सोर्स माना जाता है बहुत बड़े, याद रखिएगा जो आ, समुद्र में एक नोड्यूल्स पाए जाते हैं, याद रखिएगा नोड्यूल्स पाए जाते हैं। तो ये जो नोड्यूल्स होते हैं ये आपके आ, जो भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स हैं, आ, मतलब टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए, आ, उनको बनाने में बहुत हेल्पफुल होते हैं, सोलर पैनल्स को बनाने में बहुत हेल्पफुल होते हैं दोस्तों, है ना। और साथ ही में जो विंड टरबाइन होते हैं उन विंड टरबाइन को भी बनाने में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये जो मतलब मालदीव का जो सी बेड है, सी बेड में याद रखिएगा बहुत सारे नोड्यूल्स मिलते हैं और इस नोड्यूल्स का यूज बहुत बड़ा है, ठीक है। और भारत को एक बहुत बड़ा एरिया यहाँ पर एक्सप्लोर करने के लिए मिला हुआ है, around seven seventy five thousand square kilometre. तो भारत ये चाहता है कि जो मालदीव है हमारा नेबर कंट्री है, ठीक है, और हमारे इंडियन ओशियन से कनेक्टेड है पूरी तरीके से। तो भारत चाहता है कहीं ऐसा ना हो कि चाइना इसको बहुत सारा इन्वेस्टमेंट और फंड का लोभ देकर के इसको अपने साइड कर ले। तो इंडिया पूरी तरीके से मालदीव को पर अपना होल्ड बनाने का प्रयास कर रहा है इस समय। तो अभी लगातार हमारे जो विदेश मंत्री एस जयशंकर साहब, जो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह साहब, इन सभी के लगातार विजिट आपने पढ़े होंगे कि यहाँ पर चल रहे हैं दोस्तों, ठीक है। बाकी अगर हम लोग बात करने जाएं जो डिफेंस मिनिस्टर विजिट किए हैं वो हैं आपके राजनाथ सिंह साहब, विदेश मंत्री आपको मालूम है हमारे एस जयशंकर साहब हैं, है ना। और ये पूछा गया है मालदीव के डिफेंस मिनिस्टर कौन है, तो याद रखिएगा मारिया दीदी, है ना। और दूसरा एक important update, capital of Maldives की अगर हम लोग बात करने जाएं तो मालदीव की जो कैपिटल है याद रखिएगा that is a माले, और यहाँ की जो करेंसी है वो कौन सी है, रुपया, ठीक है। तो ये दो चीजें जरूर पढ़ के चले जाइएगा, करेंसी और capital, that is very important दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिएगा दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन में पूछा गया है among the following which organization publishes 2022-23 currency and finance report which focus on climate change, which one is the right answer? जी हाँ, मालदीव के बिल्कुल डिफेंस मिनिस्टर से विजिट मुलाकात हुई है, और जो सबसे बड़ा मैंने आपको बताया वो मेन कंसर्न वही है कि मालदीव में अभी दोबारा से चुनाव होने वाले हैं, और अगर दोबारा चुनाव हुए तो कहीं अपोजिशन पार्टी जो कि प्रो चाइना है, चाइना समर्थक अगर वो जीत गई तो इंडिया की पोजीशन काफी हद तक वीक हो सकती है, ठीक है। तो चाइना में एक पार्टी है जो एक कैंपेनिंग चलाती है, अपोजिशन पार्टी, जिसका नाम है आ, इंडिया आउट। तो कई बार जब हमारे विदेश मंत्री ने वहां पर विजिट किया तो बहुत सारे लोगों ने झंडे लेकर के, टी शर्ट दिखा पहन करके आ, हमारे देश के विदेश मंत्री का विरोध दर्ज किया और उन्होंने स्लोगन लिखा हुआ था इंडिया आउट पॉलिसी, यानी कि भारत को मालदीव छोड़ देना चाहिए, ठीक है। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है आपने पढ़ा होगा दोस्तों, ठीक है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है that is option three is the right answer दोस्तों, ठीक है। तो ये जो आ, मतलब two thousand twenty twenty three currency finance report है, ये हमारे देश की ऑर्गेनाइजेशन किसके द्वारा पब्लिश किया गया, आरबीआई के द्वारा दोस्तों, ठीक है। अब आरबीआई के बारे में आप I hope कि सभी कुछ जानते ही जानते हैं कि आरबीआई की हम लोग बात करने जाएं तो आरबीआई की जो स्थापना की गई थी वो हिल्टन यंग कमीशन के रिकमेंडेशन से की गई थी। ये हिल्टन यंग कमीशन के लिए जो आ, मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया 1920 में और इन्होंने रिपोर्ट अपनी सबमिट की 1926 में। माना जाता है कि आरबीआई की स्थापना के पीछे डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर की एक किताब बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स मानी गई, द प्रॉब्लम ऑफ रूपी, है ना, its origin and its solution. बाद में एक एक्ट आ गया आरबीआई एक्ट जो 1934 में आया और इसका एस्टेब्लिशमेंट जो करके गया वो फर्स्ट अप्रैल 1935 करके गया दोस्तों, ठीक है। और इसके जब भी हम लोग नेशनलाइजेशन की बात करते हैं कि इसका जो नेशनलाइजेशन है ये नेशनलाइजेशन कब हुआ तो जरूर पढ़ के चले जाएगा, काफी इंपॉर्टेंट है, दैट इज अ 1949, ठीक है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. 1949 एग्जाम के पर्सपेक्टिव ये कई बार पूछा जाता है। और अभी वर्तमान में आप सभी को मालूम है कि यहाँ के जो आरबीआई के गवर्नर हैं वो है मिस्टर शक्तिकांत दास, ठीक है। तो शक्तिकांत दास इस समय आपके कौन से गवर्नर है, ट्वेंटी फिफ्थ गवर्नर है दोस्तों, ठीक है। अगला सवाल देखिए कि जरा पूछा गया है कि who has been appointed as the Delhi High Court as the administration of the basket federation of India. तो बास्केट फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रशासन के रूप में दिल्ली उच्च न्यायालय के रूप में किसे नियुक्त किया गया? Which one is correct? Krishna Bhatt होंगे, अमिताभ कांत होंगे, राजीव कुमार होंगे या इनमें से कोई भी नहीं होगा। Who has been appointed as a Delhi High Court as the administrator of the Basket Federation of India? Krishna Bhatt, Amitabh Kant, Rajiv Kumar या निम्नलिखित में से कोई भी नहीं। चलिए वेरी गुड गाइस, बहुत सारे लोग कमेंट सेक्शन में आंसर कर रहे हैं। मैं देख रहा हूं कि लाइव जो संख्या है वो वो मतलब अराउंड ट्वेंटी के आसपास है, बट आंसर करने वाले लोग बहुत ही कम हैं। तो ऐसा किस लिए होता है, इतना डर किस बात का होता है, मैं अभी तक तो नहीं समझ पाया इसको। तो दोस्तों ये जो नियुक्त किए गए हैं याद रखिएगा ये कर्नाटका के फॉर्मर आपके जज रह चुके हैं और ये जो नियुक्ति की गई है वो किसके द्वारा की गई है, दिल्ली हाई कोर्ट के द्वारा की गई, ठीक है। तो इनका जो नाम है that is a Krishna Bhatt is the right answer दोस्तों, ठीक है। तो याद रखिएगा ये जस्टिस जो पी कृष्णा भाट है ये आपके कर्नाटका के फॉर्मर जज थे, इनको नियुक्त कर दिया गया है किसके द्वारा, दिल्ली हाई कोर्ट के द्वारा बास्केट फेडरेशन ऑफ इंडिया का head. Basket federation of India की अगर मैं बात करने जाऊं तो इसका जो एस्टैब्लिशमेंट है दैट इज आर 1950, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू इंपॉर्टेंट है, 1950 है। और कभी अगर इसका हेडक्वार्टर वगैरह पूछा गया तो इसका हेडक्वार्टर जरूर पढ़ के जाइएगा। The headquarter is located at New Delhi दोस्तों, ठीक है। तो एस्टैब्लिशमेंट 1950 है और हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली, और जो नए अध्यक्ष बनाए गए हैं that is a justice P Krishna Bhat is the right answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश की जो योगी सरकार है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में डिज्नीलैंड की थीम पर एक रामालैंड स्थापित करने वाली है, जहां पर भगवान राम की स्टोरीज वगैरह प्रॉपर तरीके से चलाई जाएंगी, जो टूरिज्म को अट्रैक्ट करेंगी, है ना, बहुत सारे चिल्ड्रेंस को अट्रैक्ट करेंगे। और क्लियर सी बात है, देखिए जहां पर चिल्ड्रेन को को अट्रैक्ट करने के लिए पॉइंट बनाए जाते हैं, है ना, वहां पर डेफिनेटली पेरेंट्स तो जाएंगे ही जाएंगे, है ना, उनको जाना ही जाना है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट याद रखिएगा मास्टर स्ट्रोक होगा उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा। इस समय मैं देख रहा हूं कि जो यूपी की सरकार है वो अपने एयरपोर्ट्स पे बहुत अच्छे तरीके से काम कर रही है। यूपी की जो सरकार है एक्सप्रेस वेज पर और हाईवेज पर बहुत अच्छे तरीके से काम कर रही है, ठीक है। सबसे ज़्यादा एक्सप्रेस वे यूपी में ही है, सबसे ज़्यादा इंटरनेशनल एयरपोर्ट यूपी में है। यूपी की अगर हम लोग बात करने जाएं तो काफ़ी बड़े बड़े कॉरिडोर सेटअप कर रही है। एक डिफेंस कॉरिडोर लेकर के आ रहे हैं ये, एक इंडस्ट्रियल कॉरिडोर लेकर के आ रहे हैं, ग्रीन कॉरिडोर भी स्थापित करने के लिए उन्होंने बोला हुआ है। तो अगर ये सारी चीज़ें कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं काफ़ी हद तक ये बड़े लेवल पे अपने देश राज्य से जो पलायन चल रहा है, माइग्रेशन की समस्या अदर स्टेट में, ये उसको कंट्रोल कर पाएंगे, ठीक है। तो सबसे बड़ा इनका जो मेन टारगेट होना चाहिए अभी फिलहाल ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट और जॉब क्रिएशन होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि अभी भी जो यूपी है वो माइग्रेशन की समस्या बहुत फेस कर रहा है दोस्तों, ठीक है, पलायन की समस्या, तो इसमें कोई भी नहीं है। और यहाँ पर अगर हम लोग जो टिक करने जाएंगे तो याद रखिएगा ये कौन सी सिटी होगी, दैट इज अयोध्या। ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। Ayodhya is the right answer. तो दोस्तों याद रखिएगा डिज्नीलैंड की थीम पर अयोध्या को एक ग्लोबल टूरिज्म हॉटस्पॉट बनाने का प्रयास किया जा रहा है। और डेफिनेटली ये याद रखिएगा अयोध्या की कैपेसिटी है, जिस तरीके से आपने देखा हो, शायद आप अपडेट पढ़ रहे होंगे बहुत सारे कि जो यूपी का आपका लोकेशन है वाराणसी, वाराणसी एक बहुत ही बड़े आप डेस्टिनेशन लोकेशन के तौर पर उभर करके आया। जो आपका यूनेस्को है इसको म्यूजिक सिटी का दर्जा देता है, एससीओ ने इसको कल्चरल कैपिटल का वो दिया हुआ है, ठीक है। तो वाराणसी में लगातार जो जाने वाले लोगों की संख्या है वो लगातार बढ़ती चली जा रही है, ठीक है। तो वाराणसी एक बहुत इंपॉर्टेंट हॉटस्पॉट बन चुका है टूरिज्म का, ठीक है। उसी तरीके से अयोध्या को भी ये ग्लोबल टूरिज्म का हॉटस्पॉट बनाना चाहते हैं, ठीक है। और यूपी की कई शहरों में है जिनमें एक्चुअली में अगर बात करने जाएं तो ये कैपेसिटी भी है, जैसे अयोध्या है, वाराणसी है, आगरा कह सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। आगरा, मथुरा हुआ, ठीक है, और दूसरा आप कह सकते हैं फतेहपुर सीकरी, फतेह फतेहपुर सीकरी हो गया, आगरा हो गया, मथुरा हो गया, वाराणसी हो गया, ठीक है, और अयोध्या हो गया, और प्रयागराज को भी आप चाहे तो काउंट कर सकते हैं। तो इन सिटीज़ के पास काफ़ी अच्छा कैपेसिटी है और डेफिनेटली ये ग्लोबल लेवल पर टूरिज्म को अट्रैक्ट कर सकते हैं। और यूपी की जो जीडीपी का टारगेट लेकर के चल रहे हैं, I hope कि आपने पढ़ा होगा कि अपनी जीडीपी का जो टारगेट लेकर के चल रहे हैं वो कितना, वन ट्रिलियन यूएस डॉलर जीडीपी, ठीक है। तो ये इतना जो टारगेट लेकर के चल रहे हैं, अगर ये प्रॉपर इसी तरीके से बेहतर करते रहेंगे तो डेफिनेटली एक समय में ये पूरे तरीके से अचीव कर लेंगे दोस्तों, ठीक है। तो ये जो रामा लैंड होगा इसमें बिल्कुल डिज्नी लैंड के थीम पर याद रखिएगा, भगवान राम की जो स्टोरीज हैं वो नैरेट करके बताई जाएंगी और ये डेफिनेटली जो बच्चे हैं, एडल्ट्स हैं, उन सभी को ये अट्रैक्ट करने का काम करेंगे दोस्तों, ठीक है। तो काफी इंपॉर्टेंट होगा दोस्तों, ये काफी इंपॉर्टेंट होगा। बाकी यूपी के सीएम जानते हैं योगी आदित्यनाथ साहब हैं। कल ही आई होप कि आपने पढ़ा होगा कि एक गैंगस्टर को फिर से वो कर दिया गया है, ठीक है, एनकाउंटर कर दिया गया है। यूपी की कैपिटल लखनऊ है, ठीक है। और दूसरा आप जानते हैं कि जो गवर्नर है दैट इज़ आनंदीबेन पटेल, ठीक है। अगला सवाल है, पूछा गया है कि इंडिया का जो बेरोजगारी दर है वो अप्रैल में कितना रहा मार्च के मुकाबले। तो मार्च में था 7.8, अप्रैल में आपको बताना है कितने परसेंट था दोस्तों, ठीक है। So which one is the right answer? हाँ यस बिल्कुल, तो 8.11 होगा, 9.11 होगा, 10.11 परसेंटेज है, सभी में परसेंटेज है, याद रखिएगा, सभी में आप परसेंटेज को काउंट करके चलिएगा, ये परसेंटाइल ही पूछा गया है। सो 8.11, 9.11, 10.11 या फिर 11.23। तो दोस्तों देखिए, अगर हम लोग बात करने जाएं तो मार्च में जो बेरोजगारी दर थी वो कितनी थी, 7.8 परसेंट, और अप्रैल में ये बढ़ करके कितनी पहुंच गई है, 8.11 परसेंट, ठीक है। कोई बात नहीं, लेकिन बच्चों के लोगों के पास डेढ़ जी बी डाटा, दो जी बी डाटा है तो उनको ज़्यादा फील नहीं होता है ना। लेकिन बेरोजगारी दर बढ़ेगी तो डेफिनेटली ये भारत के लिए या किसी भी देश के लिए काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट करते हैं दोस्तों, ठीक है। तो इंडिया की जो अनएम्प्लॉयमेंट दर है ये याद रखिएगा काफ़ी हाई देखने को मिली है अप्रैल 2023 में, और ये टोटल कितनी पहुंच गई आपकी 8.11 परसेंट तक हमें देखने को मिली हुई है दोस्तों, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा जरूर देख के जाइएगा, ठीक है। ये नेशन वाइड समस्या बढ़ती चली जा रही है। और अगर हम लोग देखने जाएं तो आ, मतलब जो रूरल अनएम्प्लॉयमेंट है ये थोड़ा सा डाउन हुआ है, और ये डाउन होकर के कितना हो गया है 7.34 परसेंट, और मार्च में हुआ करता था 7.47 परसेंट। यानी कि ग्रामीण लोगों के पास फिर भी कुछ करने को काम है, लेकिन शहरी जो बेरोजगारी है वो बढ़ती चली जा रही है कंपेयर टू, याद रखिएगा कौन सा है आपका रूरल। तो अर्बन अनएम्प्लॉयमेंट याद रखिएगा इस समय बढ़ रही है। अर्बन अनएम्प्लॉयमेंट कितनी है, 9.81 परसेंट, ठीक है, हो गई है। और लास्ट मंथ कितनी थी आपकी, ये पॉइंट फाइव वन परसेंट थी। तो याद रखिएगा बेरोजगारी ओवरऑल इंक्रीज हुई है, लेकिन अगर रूरल अर्बन में देखेंगे तो अर्बन में ज़्यादा इंक्रीज हुई है और जो रूरल बेरोजगारी है वो आपकी डिक्रीज हुई है दोस्तों। ठीक है, अगला सवाल देखिए पूछा जा रहा है। इसी तरीके से अगर आपने देखा हो कि अभी हाल ही में एक रिपोर्ट आई थी इंटरनेट यूज करने के, आ, के से रिलेटेड डाटा आया हुआ था। तो इंटरनेट यूज यूजर्स में जो इस समय आ, शहरों में इंटरनेट यूजर्स हैं उनकी संख्या डिक्रीज हुई है, है ना। और जो सबसे बड़ा इंटरनेट यूजर्स में कंट्रीब्यूशन है वो रूरल पॉपुलेशन का ही है। तो रूरल जो एरियाज है वहाँ बहुत हाईली वे में बहुत स्पीड के साथ डिजिटलाइजेशन बढ़ रहा है। ठीक है, पूछा गया है कि जो पोलावरपू मल्लिकार्जुना प्रसाद हैं ये निम्नलिखित में से किस ऑर्गेनाइजेशन के सीएमडी बनाए गए हैं? Which one is the right answer? ठीक है, which one is the correct answer? हाँ, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में जाना ही पड़ेगा एक दिन लोगों को, मतलब रोजगार का एक अलग वो सोर्स ढूंढना ही पड़ेगा। तो India call India Indian sorry India coal है, एनटीपीसी है, आईओसी है या ओएनजीसी है, which one is right? और इसमें से हम लोग जो करेक्ट आंसर टिक करने जाएंगे that is India coal is the correct option. ठीक है, तो ऑप्शन फोर is right दोस्तों। ठीक है, option four is the right answer. ठीक है, तो ये याद रखिएगा कि जो पब्लिक इंटरप्राइज सिलेक्शन बोर्ड है, पीएसईबी है, recommended central coalfield CMD Polavarapu Mallikarjun Prasad as the next chairman and managing director of the Coal India. तो ये नए सीएमडी और चेयरमैन मैनेजिंग डायरेक्टर बनेंगे, सीएमडी बनेंगे, ठीक है, कोल इंडिया लिमिटेड के। और Prasad is expected to take the charge of India's largest coal miner accounting for almost 80% of the mined commodity. एक जुलाई से लगभग ये ले लेंगे चार्ज अपना। और कोल इंडिया का हेडक्वार्टर जो है याद रखिएगा कोलकाता में लोकेटेड है, वेस्ट बंगाल में। और कोल इंडिया की स्थापना अगर पूछी गई तो याद रखिएगा 1975, जी हाँ 1975, that is very much important. ठीक है, सो यस, तो ये जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं ये एक बार देख करके जरूर जाएगा दोस्तों। अगला सवाल पूछा जा रहा है कि भारत ने निम्नलिखित में से किस देश के साथ, निम्नलिखित में से किस देश के साथ industrial research and development corporation पर हस्ताक्षर किए हुए हैं? तो जापान है, चाइना है, ठीक है, इजराइल है या फिर अमेरिका है। Which one is the right answer? तो निम्नलिखित में से किस देश के साथ इंडिया का industrial research and development corporation पर आ, समझौता हुआ है, टाई अप हुआ है? Japan, China, Israel, America.
Which one is correct? और यहाँ पर तो सही आंसर हम लोग करने वाले हैं that is option three is right, Israel is the correct option, ठीक है, Israel is the right answer, ठीक है, Israel is the right answer, ठीक है। अगला सवाल देखिए पूछा गया है कि जो foreign ministers of SCO members हैं, कंट्रीज हैं, held in which Indian city. तो जहां पर एससीओ शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की हम लोग बात कर रहे हैं, है ना, तो और पहले एट प्लस वन, अब आपको मालूम है टोटल कितने हो गए हैं, इसमें भी नाइन हो गए हैं या टेन मेंबर हो गए मे बी, इसमें शायद टेन मेंबर के आसपास हुए हैं। और अभी इसका जो 2022 का जो समिट था ये हुआ था आ, समरकंद उज्बेकिस्तान में, समरकंद उज्बेकिस्तान सभी को मालूम है ना। तो कानपुर में, चेन्नई में, वाराणसी में या पणजी में? हमारे प्रीतम जी ने लिखा है कानपुर, वेरी गुड, है ना, वेरी गुड, शाबाश। तो आपको मालूम है बिलावल भुट्टो साहब, है ना, आए, आपने देखा होगा शायद वीडियोस काफी वायरल हुए हैं, रशियन फॉरेन मिनिस्टर से वो कितनी दौड़ लगा करके मिले, और जैसे ही रशियन फॉरेन मिनिस्टर से दौड़ लगा करके मिले तो उनका जोश डाउन हो गया कि ऐसा ना हो कि बस अब आगे बोल दें कि भाई साहब कुछ हो पाएगा क्या। हमारे देश के मिनिस्टर ने नमस्कार किया, ग्रीटिंग्स किया, है ना, बट डिस्कशन कुछ भी नहीं किया, है ना। तो वो भी एक वीडियोस है जो काफ़ी बड़े लेवल पर इस समय चल रहे हैं दोस्तों, ठीक है, काफ़ी बड़े लेवल पर इसमें चल रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों, है ना। So option four is the right answer, ठीक है, option four is the correct option दोस्तों, ठीक है, option four is the right answer. और फाइनली इन्होंने भारत में आकर के जी ट्वेंटी के बारे में डिस्कशन किया, जिसका वो मेंबर खुद भी है नहीं, है ना, और आर्टिकल 370 के बारे में बात की और जम्मू एंड कश्मीर के बारे में बात की। तो उनसे रहा नहीं गया और बेचारे क्या करें, उनके ऊपर भी बहुत मतलब प्रेशर रहा होगा अपने देश की पब्लिक का, अपने देश की मिलिट्री का, तो मजबूरी में उनको कुछ ना कुछ तो बोलना ही था। तो 370 और जम्मू कश्मीर पे बोल के गए, लेकिन उसके बदले में उन्होंने जो ग्लोबली बेइज्जती कमाई है वो बिल्कुल उसका रिप्लेसमेंट नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो पूरा वर्ल्ड मीडिया इस समय कवर कर रहा है उनके द्वारा जो भी स्टेटमेंट दिए गए हैं, ठीक है, जो भी स्टेटमेंट दिए गए। और दूसरा आपने देखा हो कि शायद रसिया और यूक्रेन के कुछ रिप्रेजेंटेटिव थे जिन्होंने फ्लैग वगैरह लगा दिया था, तो उसको लेकर के भी कुछ झगड़े हैं जो वायरल हुए थे, धक्का मुक्की हो गई थी। लेकिन बिलावल भुट्टो साहब, इनकी तो बात ही अलग थी, ठीक है, इनकी बात ही अलग थी।
ठीक है, चलेगा। सो ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट, है ना, ये इम्पोर्टेंट अपडेट था और इनको सभी को जरूर देख करके जाइए था। तो दोस्तों आज हम लोग यहाँ पे कंक्लूड कर लेते हैं और बाकी इसकी जो पीडीएफ है वो मिल जाएगी आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है at the rate shiv sir testbook. तो बिल्कुल आप मेरे साथ डेली जुड़े रहें। डेली हम लोग आपका Monday to Sunday current affair eight A M पर कवर करते हैं। बाकी आप 18 मंथ का जो बम्पर सेल इस समय चल रहा है टेक्स्ट बुक का, जो याद रखिएगा 18 महीने का जो टेक्स्ट बुक पास है मात्र टू सिक्सटी नाइन रुपये में अवेलेबल है। और बाकी जो टेक्स्ट बुक के दोस्तों इस समय सुपर कोचिंग कोर्सेज हैं, बिल्कुल आप उन सभी को इनरोल कर सकते हैं बहुत ही मिनिमम प्राइसेस में। और इनरोल करने का जो प्रोसेस है दैट इज़ वेरी सिंपल. तो सबसे पहले तो दोस्तों सेशन को लाइक कर दीजिएगा, जितने लोगों ने लाइक नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन हिट कर लीजिएगा सो दैट नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और यहाँ पर जो इस समय वर्तमान में वैकेंसी चल रही है वो चल रही है BARC की। तो कैटेगरी टू पर जाएंगे तो आप देखेंगे कि आपको डिफरेंट डिफरेंट इस समय जो सेल चल रही है, प्रिपरेशन उड़ान सेल, और ये चल रही है दोस्तों पाँच से लेकर के सात मई के बीच में। जो भी आपके कोर्सेस हैं सभी पर एक्स्ट्रा वैलिडिटी है, तो आप इनमें सिंपली जाकर के ये अप्लाई कूपन्स में जा सकते हैं इनरोल करने के लिए। और टेन प्लस कोर्सेस हैं, टू हंड्रेड प्लस स्टडी नोट्स हैं और हंड्रेड प्लस याद रखिएगा मॉक टेस्ट है। और जब भी इनरोल करने जाना है तो सिंपली कूपन कोड लगाना है S H I V K T और इसको अप्लाई कर दीजिएगा। So you will huge discount, आपको डिस्काउंट मिलेगा। और जो भी आपके ये कोर्सेस हैं इनके प्राइस जो है ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो जाएंगे। तो देयर आर मल्टीपल ऑप्शन, बहुत सारे आपके पास ऑप्शन है, किसी भी इसको इनरोल कर सकते हैं, फोर मंथ, एट मंथ और साथ में आप सिक्सटीन मंथ, ठीक है। So select the course according to your comfort, आप अपने कंफर्ट के अकॉर्डिंग सिलेक्ट करें। तो चलिए दोस्तों ये था आज का सेशन। और यस, सेशन को कंक्लूड करने से पहले एक बार आज की फिर से हम लोग इम्पोर्टेंट जो हेडलाइंस थी वो देख लेते हैं कि इम्पोर्टेंट हेडलाइंस कौन सी थी दोस्तों। तो मैंने आपसे एक होमवर्क का क्वेश्चन पूछा था, वर्ल्ड वेटरनरी डे कब मनाया जाता है, जरूर बताइएगा आंसर करके। तो हमने देखा कि जो आपकी श्रीलंका की कंपनी है डायलॉग एक्सियाटा, ये भा, इसको भारती एयरटेल मतलब एक्वायर करने वाली है। जेपी मॉर्गन एक्वायर करने वाली है अमेरिकन जो बैंक्स फेल हुई हैं उनको। एनटीपीसी का जो याद रखिएगा टोटल पावर जनरेशन है वो एक रिकॉर्ड पर पहुंच गया है कैपेसिटी, और ये मोर देन 72,000 याद रखिएगा थ्री हंड्रेड जीरो फोर मेगावाट तक पहुंच गया। यूपी की सरकार जिस तरीके से डिज्नीलैंड है उसी तरीके से एक रामालैंड डेवलप करने जाएगी अयोध्या को ग्लोबल टूरिज्म हॉटस्पॉट बनाने के लिए। भारत में जो बेरोजगारी दर है वो लास्ट महीने के कंपेयर में इस महीने इंक्रीज हुई है 8.11% है। बट रूरल और ग्रामीण क्षेत्रों में, तो ग्रामीण क्षेत्रों में याद रखिएगा बेरोजगारी जो है वो डिक्रीज हुई है और अर्बन एरियाज में बेरोजगारी इंक्रीज हुई है दोस्तों, ठीक है। जो वर्ल्ड पोर्तुगीज लैंग्वेज डे है ये मनाया गया है पाँच मई को दिल्ली हाई कोर्ट के द्वारा कर्नाटका के फॉर्मर हाई कोर्ट के जज को, जिनका नाम है ये जो अभी हाल ही में याद रखिएगा नियुक्त कर दिए गए हैं बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के तौर पर, ठीक है। और जो पोला वरपू मल्लिकार्जुन है इनको कोल इंडिया का नया हेड नियुक्त किया गया है। एससीओ की जो फॉरेन मिनिस्टर मीटिंग है ये अभी हाल ही में पणजी गोवा में हुई है दोस्तों, ठीक है। दुबई आपका होस्ट करने जाएगा ग्लोबल चेस लीग को। और ओलंपिक जो सिल्वर मेडल मेडलिस्ट जिनका नाम है निजेल अमोस, इनको अभी हाल ही में तीन साल का इनके ऊपर सस्पेंशन लगा दिया गया है। और इंडिया और इजराइल के बीच में आईएमयू साइन हुआ है industrial research and development corporation को लेकर के दोस्तों, ठीक है। So thank you so much guys, ये था आज का सेशन। मुलाकात होगी आपसे कल, ठीक याद रखिएगा कितने बजे, आठ बजे। और आठ बजे मैं पूरे वीक का करंट अफेयर लेकर के आप सभी से मुलाकात करूंगा। तो जितने लोगों का आ, कुछ डेज का करंट अफेयर छूट गया था वो बिल्कुल मेरे साथ कल जरूर जुड़िएगा। ओवरऑल हम लोग कंप्लीट कल रिवीजन करने जाएंगे, ठीक है। सो दोस्तों thank you so much, thank you so much and yes as always God bless you all. Thank you so much guys, thank you so much.